स्वाकेत आपका भारत वाइस में राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी इन दिनों टीवी पर मीडिया में अकबारों में सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा दिख रहे हैं प्रधानमंती नरेंद्र मोधी और भारते जंता पार्टी बहुत कम दिखाई दे रही है टी आरपी दे रहे हैं राहूल गांधी, सोनिया गांधी, कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के अंदर चाहे अच्छी खबर हो या बुरी खबर हो उन खबरों को लोग देखना पसंद कर रहे हैं यही वज़ा है कि मीडिया लगातार इस तरह की खबरें दिखाने में ज्यादा दिल्चस्पी दिखा रहा है बनिस्बत प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के चाहे गुजरात को कितनी बड़ी भी सौगात प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने दी हो या फिर कोई और बड़े कारिकरम में उन्होंने हिस्सा लिया हो उस हिसाब से उनकी खबरें नहीं दिखाई जा रही है जैसा पीए मोधी को लेकर पहले दिखाया जाता था लेकिन अब राहूल गांधी उससे ज्यादा देखे जा रहे हैं टीवी पर अकबारों में और अलग-अलग जो मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं उस पर क्यूंकि राहूल गांधी को लोग देखना पसंद कर रहे हैं भारते जनता पार्टी के लिए एक बुरी खबर मीडिया के हवाले से ये आ रही है कि 55 फीसदी से ज्यादा हिस्सा जो ये स्पेस है मीडिया का वो राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी ने अपने हिस्से में किया है पिछले 10 दिनों में पिछले 10 दिनों में कॉंग्रेस पार्टी राहूल गांधी को मीडिया में ज्यादा दिखाया गया 22 बत प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के और भारते जन्ता पार्टी के अच्छी या बुरी खबरें इससे फरक नहीं पड़ता है लेकिन वो कॉंग्रेस पार्टी जो मीडिया से पूरी तरह गायब थी राहुल गांधी को तो दिखाया ही नहीं जाता था टीवी चैनल्स पर और कॉंग्रेस पार्टी की बात ही लोग नहीं करते थे बस मोधी मोधी की चर्चा होती थी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी किसी छोटे से कारक्रम में जाते थे तो बड़ी बड़ी खबरे बनती थी वर्च्वली भी कहीं प्रधान मंत्री का कोई सम्मोधन होता था तो उसको पूरा लाइव दिखाय जाता था और अगर प्रधान मंत्री कहीं जा रहे हैं खुद तो फिर वो तो बहुत बड़ी खबर बनती ही थी शाम में उस पर डिबेट होती थी लेकिन अब वो दौर लगता है कि बदल चुका है क्योंकि अब इस जगह पे शाम के डिबेट में टीवी चैनल्स के बड़े बड़े चैनल्स के डिबेट में अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की जगह राहुल गांधी पर चर्चा हो रही है बात हो रही है अब सोचिए वो गोधी मीडिया जो हर समय मोधी मोधी के गुन गाता था वो अब राहुल राहुल का गुन क्यों गा रहे है राहुल गांधी बरसात में लोगों को संबोधित करते नजर आए राहुल गांधी यहां लोगों से मिल रहे हैं राहुल गांधी मस्जिद जा रहे हैं मंदिर जा रहे हैं चर्च जा रहे हैं और इस तरह की तमाम खबरें राहुल गांधी करनाटक में कितने दिन गुजारेंगे सोनिया गांधी अब भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने वाली है इस तरह की खबरें हर वक्त मीडिया में चल लही है लेकिन उसके मुकाबले प्रधान मंतिया और नरेंदर मोदी मीडिया से एक तरह से गाइब है भाजपा के लिए ये पिहत चिंता की बात है और प्रधान मंतिया नरेंदर मोदी को तो खेर ये उन्होंने सोचा भी नहीं होगा कि उनको इस तरह का दौर भी देखना पड़ेगा बड़ी बात ये है कि मीडिया को राहुल गांधी, सोनिया गांधी और कॉंग्रेस पार्टी से तो जाहिर सी बात है इसको नजर अंदास तो किया नहीं जा सकता है अगर दो-चार चैनल वाले इसको दिखा कर टी-आर-पी ले लेंगे तो फिर इनको अपनी मार्केट भी तो बनानी है सिर्फ मोदी-मोदी करने से काम तो नहीं चलेगा जाहिर है उनको रेविन्यू का एक बड़ा हिस्सा वहां से मिल सकता है या फिर सरकार की वाहवाही करने से उनको बड़ा फाइदा तो होता ही है लेकिन इसके बावजूद जनता और पब्ली का जो सेंटिमेंट है लोगों का जो जुडाओ है उसको भी देखना जरूरी होता है मीडिया में कि लोग क्या देखना पसंद कर रहे हैं पिछले हफते 10 दिनों में कॉंग्रेस पार्टी राहूल गांदी को जितना है स्पेस मिला है मीडिया में भारते जनता पार्टी और प्रधान मंतिर डाणे दर्मोधी बुरी तरीके से पिछरते हुए नजर आए है इस पूरे एपिसोड में कॉंग्रेस पार्टी ने भी बड़ी भूमी का निभाई है कॉंग्रेस का मीडिया से बहुत ज्यादा सक्रिये नजर आ रहा है हमने देखा था कि शुरुआती दिनों में कैसे कंटेनर से लेकर के राहूल गांधी के टी-शर्ट का विवाद आया और ये सब विवाद भारते जनता पार्टी इस मुद्धे को उठाती रहे उसी पर ये सब उल्टा पड़ता गया और ये खबरे मीडिया में बनती चली गई अच्छी या बुरी खबरे कॉंग्रेस को फाइदा पहुचाती रही हालत ये हो गए कि भारते जनता पार्टी के अब कोई भी नेता जब हमने देखा था कि इस मुद्धी रानी विवेकानंद के समारक पर नहीं जाने का मुद्धा उठाये था या फिर संबित पातरा जैसे नेताओं ने बहुत सारे इशूज को उठाये लेकिन ये सब उल्टा पड़ गया तो भाजपा के बड़े-बड़े नेता अब किसी मुद्धे को उठाने से डरते हुए नजरा रहे है इन्हे हक्तों में कॉंग्रेस पार्टी के सामने एक बहुत बड़ा संकट आया राजस्थान का जो संकट अभी टला नहीं है वो पुरी तरीके से खतम नहीं हुआ है लेकिन इस विवाद में भी कॉंग्रेस पार्टी को मीडिया में बनाए रखा है जो कहीं न कहीं कॉंग्रेस पार्टी के लिए फाइदे मन जरूर साबित हो सकता है क्योंकि वो चर्चा में हैं लोगों के बीच कॉंग्रेस की अच्छाई या बुराई को लेकर बात हो रही है ये कॉंग्रेस पार्टी के लिए बहुत अच्छी खबर हो सकती थी कैसे हमने देखा के सचिन पाइलेट राहूल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए उसके अगले दिन अशोक गहलोत वहां गाए फिर ये खबर आई कि अच्छोक गहलोत कॉंग्रेस के रास्टी अध्यक्ष के चुनाओं लड़ेंगे रास्टी अध्यक्ष का उसके बाद फिर ये पूरा जो विवाद सामने आया यहां से प्रविक्षक गए और उन्होंने वहां पर मीटिंग बुलाई लेकिन उस मीटिंग में विधायक शामिल नहीं हुए राजस्तान की विधायकों ने अलग से मीटिंग बुला ली फिर अशोक गैलो दिल ली आए उन्होंने सोनिया गांदी से माफी मांगी कहा गया कि ये विवाद यहीं पर खत्म हो गया उसके बाद फिर मलिका अरजुन खरगे ने चुनाव लड़ने का एलान कर दिया और उन्होंने नॉमिनेशन फाइल कर दिया फिर सोनिया गांदी करनाटक पहुँच गए और अब कहा जा रहा है कि छे तारीक को सोनिया गांदी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होंगी और इसको लेकर इस तरह की खबरे बन रही है कि आने वाले हफते दस दिनों तक कॉंग्रेस पार्टी और राहुल गांदी ही मीडिया में चाये रहेंगे ऐसी उम्मीद की जा रही है तो इस तरीके से क्या पूरे महीने या फिर लगातार आने वाले दिनों में कॉंग्रेस पार्टी का ही जलवा मीडिया में रहेगा गोदी मीडिया जो दिखाना नहीं चाहता था राहुल गांदी को पॉजिटिव खबरे इस तरह की खबरें बता करके कि देश में सब कुछ ठीक हो रहा अच्छा हो रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की परशंसाएं की जा रही थी लेकिन अब हालत यह हो गई है कि दिखाना पड़ा है क्योंकि नितिन गटकड़ी हैं वो किस तरीके से सवाल उठाते हैं कि 20 करोण लोग गरीबी रेखा से नीचे है 23 करोण लोगों की प्रतिदिन की आमदनी 375 रुपे है गरीबी बिरोजगारी बढ़ रही है आर्थी का समानता बढ़ रही है एक प्रतिशत के पास करीब 20 प्रतिशत आए है और 50 प्रतिशत के पास 13 प्रतिशत ही आमदनी है इस तरह से वो बहुत सारे मुद्दों को लेकर बोलते हैं जिससे साफ तर पर दिखता है कि प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी ने पिछले 8 सालों में क्या किया और आने वाले 2 सालों में और क्या हो सकता है इसकी उमीद बिल्कुल नहीं की जा सकती है कि हालात बिल्कुल बदल जाएंगे और 1.5 साली बलके बचे हुए इसी में पूरे हालात बदल जाएंगे ऐसा तो हो नहीं सकता है तो ये मान के चली कि पिछले 10 सालों में प्रधान मंत्री नरे दर्वमोदी के काम करने के तरीकों को लेकर खुद संग की तरफ से सवाल उठ रहे हैं और भाजपा के नेताओं की तरफ से सवाल उठाय जा रहे हैं हम बात कर रहे हैं, मीडिया में राहूल गांधी के स्पेस और प्रदानमंतरी नरेंद्र मोदी के कम होती जगह को लेकर, क्यूंकि कॉंके कॉंगरेस पार्टी इन दिनों अपना पूरा जल्वा दिखा रही है, और एक अलग अंदाज में कॉंगरेस पार्टी नजर आ रही है अब देखिए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी किस तरीके से मीडिया में पिछरते नजर आने हैं एक बड़ा कारिकरम था गुजरात का गुजरात में विदान सभा चुनाओं होने वाले हैं और प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी लगातार गुजरात का दौरा कर रहे हैं लेकिन इस हफते जो उनका ये दौरा हुआ है वो बहुत ही खासता क्योंकि जो गुजरात में 36 वे रास्टी ये खेल है उसका शुबारम हुआ सूरत में करीब 3 किलो मिटर लंबा रोट शो किया प्रधान मंत्री ने जन सभा को उनोंने संबोधित किया विकास कारें की गुजरात को सौगात दी गरबा कारिकरम में शामिल हुए गांधी नगर में रेलवे एस्टेशन से वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखाई और भी कई बड़े कारिकरम हुए इसके इलावा वो राजस्थान पहुंसते हैं जहाँ पर कानून का हवाला दे करके वो 10 बजे के बाद माइक से स्पीच नहीं देते हैं ये सब कुछ होता रहा लेकिन ये बहुत बड़ी खबर नहीं बन पाई सोचिए इतने बड़े- पार्टी ले रही है तो जाहिड सी बात है 24 घंटे के इस पेस में तो खबरे दिखाई जाएंगी उसमें राहूल गांधी, सोनिया गांधी और कॉंग्रेस पार्टी ज्यादा हिस्सा ले रही है तो प्रधान मंतरी नडे दरमोदी और भाजपा की खबरे कम होती जा रही है लेकिन ऐसा नहीं है कि मीडिया ने अपना काम करना छोड़ दिया है वो अलग अलग तरीके से अपने कारिकरम दिखा रहे हैं और अब जो उपीनियन पोल्स आने वाले हैं अलग अलग राज्यों के जहां पर चुना होने वाले खास करके गुजरात और हिमाचल प्रदेश म वहाँ पर ये बताया जा रहा है कि प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी की छवी अभी भी बरकरार है बलके वो कहीं ज्यादा है और दूसरे जो नेता हैं वो कम होते जा रहे हैं ये बताया जा रहा है कि उन राज्यों में जहां पर चुना होने वाले हैं वहाँ पर जनता चाहत प्रदान मंतिया नरेदर मोधी की चवई को बरकरार रखा जाए लेकिन इन सब के बीच मजबूरी ऐसी आ रही है कि कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांदी को दिखाना इन चैनल्स की मजबूरी हो गई है और यही वज़ा है कि आप कहा जा रहा है कि पिछले 10 दिनों में राहूल गांदी और कॉंग्रेस ने करीब 55 फीसदी जगा मीडिया में बनाई है तो वही भाजपा और मोदी को 35 फीसदी ही दिखाया गया है वही विपक्ष के नेताओं को 10 फीसद मीडिया में जगा मिली है तो इस तरीके से भारते जनता पार्टी का जो मीडिया में जनाधार है वो खिसकता हुआ नजर आ रहा है अब जनता में कैसा जनाधार होता है आने वाले दिनों में ये देखना बहुत खास होगा क्योंकि जिस तरीके से इस देश में महगाई, बिरोजगारी और ऐसे आम ल अपनी राय हमें जरूर दीजेगा, बहुत बहुत धन्यवाद